सर, Akhilesh Yadav प्रेस वार्ता करते हैं, कहते हैं कि भागीदारी नहीं देती भाजपा, सिर्फ वोट मांगती है आरक्षण का।
प्रमोशन में आरक्षण किसने खत्म किया था? समाजवादी पार्टी ने। पिछड़े दलित के आरक्षण को खत्म, प्रमोशन में आरक्षण समाजवादी पार्टी ने खत्म किया। जब माननीय Akhilesh Yadav जी मुख्यमंत्री थे, 4 सितंबर 2013 को हाई कोर्ट ने एक आदेश दिया कि 27% आरक्षण जो पिछड़ों को लागू है उसमें 12 जातियां ही उसका लाभ उठा रही हैं, तो इसको बांट करके सबको लाभ देने का काम उत्तर प्रदेश सरकार करे, ऐसा फैसला हाई कोर्ट ने एक आदेश दिया। तो उस समय प्रेस वार्ता तो नहीं किए, तब अब यही तो समझ में नहीं आ रहा है कि जब वो मालिक थे, जब देने लायक थे कि भाई वो मुख्यमंत्री थे, एक दस्तखत पे हो जाता, एक दस्तखत पे हो जाता, तब तो उन्होंने नहीं किया।
तो अभी क्यों, अभी क्यों कर रहे हैं?
आज किस जो प्रेस वार्ता कर रहे हैं उनको कहना चाहिए था प्रेस वार्ता में कि जब मैं मुख्यमंत्री था तब मैंने आरक्षण को हाई कोर्ट ने जो आदेश दिया था उसको हमने अमल में नहीं ले आया। हमारी पार्टी प्रमोशन में आरक्षण खत्म करने वाली है।
अच्छा, Akhilesh Yadav ने ये भी कहा कि हमको भाजपा भी यकीन नहीं है, जरूरत पड़ेगी तो हमारा संगठन काम कर रहा है, हम खुद सुप्रीम कोर्ट जाएंगे।
देखिए, उम्मीद पे ही दुनिया टिकी है। उनको भाजपा पे उम्मीद नहीं, भाजपा पे उन पे उम्मीद नहीं है, लेकिन गुलदस्ता लेके योगी जी के यहाँ जाएंगे, देखा है ना, <laughs> गुलदस्ता लेके योगी जी के यहाँ जाएंगे, भरोसा नहीं है। मोदी जी के यहाँ गुलदस्ता लेके जाएंगे भेंट करने।
तो, तो आप लोग भी जाते हैं।
अरे हम तो, हम कहाँ करेंगे, नहीं जाते, हम तो सीना ठोक के जाते हैं और कहते भी कि जाते हैं।
नहीं, अखिलेश क्या भी जाते हैं आप, ऐसा हो गया।
पहले जाते थे, अब छोड़ दिए ना, जाते नहीं हैं।
अब नहीं जाएंगे, अब नहीं जाएंगे।
अरे राजनीति में हो सकला अखिलेश भाग के आ जाए, कौन ठीक बात। <laughs>
अच्छा, अ, अखिलेश की अगर हम बात करें तो उन्होंने कहा भारत जोड़ो यात्रा के लेके एक बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि भाजपा और कांग्रेस एक है।
देखिए, भारत जोड़ो यात्रा पर और उन्होंने कहा है तो देखिए सब पार्टी एक है, सभी बड़े नेता एक जगह बैठ करके रसमलाई खाते हैं। कोई नेता का नाम बताइए जो एक जगह बैठ के न चाय पीते हों। सब एक हैं। मंच पे आते हैं तो अलग हो जाते हैं, अपनी अपनी पार्टी की राग अलापते हैं। लेकिन हमारा अपना मानना है कि सरकार ने जो उत्तर प्रदेश राज्य स्थानीय निकाय समर्पित पिछड़ा वर्ग आयोग गठित किया है, इस गठित इस इसमें वो सामाजिक न्याय समिति रिपोर्ट भी सबमिट कर दें या इसका संरक्षण, इसका जो है वो परीक्षण करा लें और परीक्षण करा के इसको भी लागू करा दें।
बिना आरक्षण के चुनाव होने देंगे आप कि नहीं होने?
नहीं होने देंगे, हम भी सुप्रीम कोर्ट की तैयारी करा रहे हैं।
हम भी जाएंगे।
अच्छा, फैसला हो गया भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होने का? आपने कुछ दिन पहले कहा था कि विचार है हमारा, जा सकते हैं हम।
नहीं, हमने ये कहा नहीं, हमने कहा था कि इकतीस तारीख को बैठक करें।
नहीं नहीं, आपने टीवी नाइन पे कहा था कि हम जा सकते हैं,
नहीं कहा था, हाँ कहा था, लेकिन लेकिन हम बैठक करेंगे उसके बाद फैसला लेंगे।
कभी फैसला नहीं लिया।
अभी इकतीस तारीख को ही तो बता रहे हैं, तब तक आप बोलने लगी। इकतीस तारीख को बैठक है, बैठक में जो फैसला होगा हम आपको बता देंगे।